नमस्कार बच्चों। तो बच्चों आज हम class 5 हिंदी का आपकी एक पोयम है, कविता है khilonewala, उसकी एक छोटी सी क्विज करने वाले हैं। कविता आपने पढ़ ली होगी, याद भी कर ली होगी, क्योंकि हिंदी की जितनी कविताएं आपको लर्न होनी चाहिए, आपको समझ में भी आ गया होगा। तो चलिए एक टेस्ट लेते हैं आपका कि आपने कितने अच्छे से पाठ को पढ़ा है और समझा है। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे राइट साइड में सीधे हाथ की तरफ रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, आप उसको टैप कर देंगे, जिससे नेक्स्ट टाइम कोई वीडियो आए तो आपको पता लग जाए। चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है आपका, निम्न में से कौन सा खिलौना खिलौने वाले के पास नहीं था? बहुत सारे खिलौने मेंशन किए गए हैं आपके, आपकी उसमें पोयम में, पोएट ने बहुत सारे खिलौनों के बारे में बताया है। तो बताइए कौन सा खिलौना है जो खिलौने वाले के पास नहीं था? आपके ऑप्शंस हैं ए मोटर गाड़ी, बी हवाई जहाज या फिर सी गुड़िया। कौन सा खिलौना उसके पास नहीं था? मोटर गाड़ी नहीं थी, हवाई जहाज या फिर गुड़िया। चलिए आंसर कर दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है, रामचंद्र जी कहाँ के निवासी थे? पाठ में आपको रामचंद्र जी, कौशल्या, और क्योंकि बच्चा रामचंद्र जी जैसा बनना चाहता है अपनी माँ, लेकिन अपनी माँ के पास रह के, जैसे रामचंद्र जी तो 14 वर्ष के वनवास के लिए चले गए थे। तो अब बताइए कि रामचंद्र जी जो थे वो कहाँ के निवासी थे? आपके ऑप्शंस हैं ए मथुरा, बी अयोध्या या फिर सी उड़ीसा। मथुरा, अयोध्या, उड़ीसा। उड़ीसा एक राज्य है आपका, मथुरा अयोध्या आप जानते होंगे उत्तर प्रदेश में है। तो रामचंद्र जी कहाँ रहते थे इनमें से, कहाँ के निवासी थे? चलिए आंसर कर दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है, रामचंद्र जी किसके पुत्र थे? ये मेंशन किया हुआ है आपकी पोयम में भी। आपके ऑप्शंस हैं ए कौशल्या, बी यशोदा या फिर सी माया। बच्चा कहता है कि मैं रामचंद्र जी बनूंगा और तुमको ये बनाऊंगा, है ना, ये एक लाइन है आपके पार्ट इसमें पोयम में। तो वो क्या बनाना चाहता है? रामचंद्र जी की जो माँ है उन्हीं का ही नाम उन्होंने लिया है। तो बताइए उनकी माता जी का क्या नाम था? कौशल्या, यशोदा या फिर माया। चलिए उत्तर कर दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है, कविता में कवयित्री का नाम बताइए। आपका जो, आपकी जो पोयम है ये, ये किन्होंने लिखी है, कौन इनकी कवयित्री है? आप कवि या कवयित्री, आपके ऑप्शंस हैं ए महादेवी वर्मा, बी कैलाश वाजपेयी या फिर सी सुभद्रा कुमारी चौहान। जो कविताएं लिखी है आपको पोएट के नाम, कवियों के कवि, कवयित्रियों के नाम ज़रूर याद होनी चाहिए। तो अगर आपको नहीं पता अपनी बुक खोलिए और उसमें जहाँ पोएम ख़त्म हो रही है नीचे नाम दिया होगा आपको कि किन्होंने ये कविता लिखी है, और आप आगे के लिए याद भी रखेंगे। कई बार एग्जाम में आ जाता है कि ये कविता किन्होंने लिखी है। आपके ऑप्शन है महादेवी वर्मा, कैलाश वाजपेयी या फिर सुभद्रा कुमारी चौहान।
तो चलिए उत्तर दे दिया होगा आपने। आगे आते हैं। ऐसा कौन सा त्योहार है जो बुराई पर अच्छाई की जीत दर्शाता है? किस त्योहार में, किस त्योहार को हम स्पेशली वो इसीलिए ही मनाया जाता है कि उस दिन बुराई पर अच्छाई की जीत हुई थी। आपके ऑप्शंस हैं ए ईद, बी होली, सी दशहरा। कौन सा त्यौहार है जो बुराई पर अच्छ-, कई त्यौहार है आपके जो किसी के जन्म दिवस पर मनाए जाते हैं, कई हैं जिस दिन कुछ स्पेशल हुआ था। तो इस दिन ये स्पेशल था कि जो अगर स्पेसिफिकली मैं बताऊं तो रामचंद्र जी ने रावण जी का वध किया था और आप अलग-अलग जो पुतले हैं मेघनाथ, रावण और कुंभकर्ण, इनके पुतले भी जलाते हैं ये दिखाने के लिए कि किस तरीके से हमेशा ही बुराई पर अच्छाई की जीत होती है। तो बताइए कि वो कौन सा त्यौहार है? ईद, होली, दशहरा। आसान प्रश्न है। चलिए उत्तर दे दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है, कविता के अंत में बच्चे ने कौन सा खिलौना लेने का निर्णय किया? बहुत सारी चीज़ों के बाद, बहुत डिस्कस करने के बाद, दो पेज की कविता के बाद आखिर में वो निर्णय करता है कि अब मैं ये खिलौना लूँगा। तो बताइए वो कौन सा खिलौना है? आपके ऑप्शन हैं ए गुड़िया, बी तलवार, सी तीर कमान या फिर डी, बी और सी दोनों। ये दोनों ही उसने लेने का निर्णय किया। Which option is correct? गुड़िया, तलवार, तीर कमान या फिर तलवार और तीर कमान दोनों। चलिए उत्तर कर दिया होगा आपने। अगले प्रश्न पर आते हैं। एक्चुअली इसमें हिंट्स मैंने बहुत नहीं दिए हैं क्योंकि इजी ही आपके एक्सरसाइज है और मुझे नहीं लगता इजी आपकी पोएम है, पढ़ ली होगी आपने, khilonewala, खिलौने का वैसे ही बच्चों को बहुत शौक होता है, तो बहुत ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि हिंट्स देने की ज़रूरत है आपको। हिंदी में अगली बार से कम ही हिंट्स मिला करेंगे आपको। तो अगला प्रश्न है, खाली स्थान भरिए, किसी किसको मारूंगा राम समान। ये आपकी पोएम की, आपकी कविता की एक लाइन है। तो उसने कहा है कि राम के जैसे मैं किन को मारूंगा। आपके ऑप्शन हैं ए हिरण, बी चिड़िया या फिर सी ताड़का। हिरण, चिड़िया, ताड़का। किसी हिरण को मारूंगा राम समान, चिड़िया को मारूंगा राम समान या फिर ताड़का को मारूंगा राम समान। अगर पोएम आपको याद नहीं है तो भी आपको पता होगा कि रामचंद्र जी ने किन का वध किया था, किस राक्षसी का। चलिए अगला प्रश्न है आपका, भारत को आज़ाद कराने के लिए भगत सिंह जैसे अनेक महान क्रांतिकारी फांसी पर लटका दिए गए थे। क्रांतिकारियों को फांसी पर लटका दिया गया था। ओके यस, अब करेक्ट है सेंटेंस। इस सेंटेंस में आपको दो संज्ञा पहचाननी है और एक विशेषण पहचानना है। संज्ञा और विशेषण दोनों ही हम इंग्लिश ग्रामर में कर चुके हैं और हिंदी में भी आप वहीं से हिंट ले सकते हैं। संज्ञा आपके नेमिंग वर्ड्स होते हैं, नाम वाले शब्द होते हैं। तो देख लीजिए पाठ में कौन से दो नाम वाले शब्द आए हैं। विशेषण होता है जो आपको विशेषता बताता हो किसी की। जैसे अगर मैं कहूँ कैसे क्रांतिकारी, है ना, तो वो क्रांतिकारियों को की विशेषता बताएगा या फिर किसी भी शब्द की जो उसमें आपकी संज्ञा है उनकी विशेषता बताता है, वो आपके विशेषण होते हैं। तो आपको दो संज्ञा बतानी है इसमें से और एक विशेषण बताना है। भारत को आज़ाद कराने के लिए भगत सिंह जैसे अनेक महान क्रांतिकारियों को फांसी पर लटका दिया गया था। ये जानते भी होंगे आप कि हम 23 मार्च को जब हमने क्विज़ की थी, सॉरी अभी इंडिपेंडेंस डे की, उसमें भी आपको बताया था कि 23 मार्च को हम लोग क्या मनाते हैं, कौन सा इंपॉर्टेंट डे है, याद होना चाहिए आपको। 23 मार्च को हम लोग शहीद दिवस मनाते हैं क्योंकि राजगुरु सुखदेव और भगत सिंह जो थे इनको फांसी पर लटकाया गया था उन्हीं की याद में। चलिए, और भी बहुत सारे लोग थे जिन्होंने हमारे देश की आज़ादी में अपना योगदान दिया है। तो बताइए संज्ञा और विशेषण आपको पहचानना था। चलिए आगे आते हैं। अगला प्रश्न है, बहुवचन बनाना है आपको। एक, और जब बहुत सारे होते हैं तो उन्हें क्या कहते हैं? एक का बहुवचन क्या होगा? खिलौना, एक खिलौना, बहुत सारे होंगे तो उन्हें क्या कहेंगे? पैसा, और बहुत सारे होंगे तो उन्हें क्या कहेंगे? इनमें से एक का मैं बता देती हूँ। एक जो है, क्योंकि थोड़ा सा हो सकता है आपको ना आता हो लेकिन पता होना चाहिए, खिलौना और पैसा इसका तो आप बता ही देंगे, लेकिन एक, एक का जो बहुवचन होता है, आप 200 या 1000 ऐसा कुछ नहीं लिखेंगे, एक का बहुवचन होता है अनेक। ठीक है, जब एक से ज़्यादा चीज़ें हो, बहुत ज़्यादा हो, तो उनको हम अनेक बोलते हैं। चलिए अगला प्रश्न है विलोम शब्द। दो, दोनों शब्द आपकी पोएम में आए हैं, इनके विलोम आपको बताने हैं। जीत का उल्टा क्या होता है, प्यार इसका उल्टा क्या होता है। विलोम शब्द बताने हैं, जीत, जीतना, प्यार और दोनों का उल्टा, दोनों के विलोम शब्द क्या होंगे। चलिए उत्तर कर दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है क्रिया पहचानो। क्रिया होता है वो शब्द जिनसे आपके किसी काम का करने का आपको बोध होता है। जैसे मैं कहूँ कि राम पानी पी रहा है, तो इसमें राम पानी, ये तो दो हमारी संज्ञा होगी, पी, इस शब्द से हमें पता लग गया कि क्या काम हो रहा है, कि राम पानी को पी रहा है, देख नहीं रहा है, फेंक नहीं रहा है, पौधों को नहीं दे रहा है, वो पी रहा है। तो जो ये शब्द है ये आपकी क्रिया मानी जाएगी। तो वो शब्द जो आपके काम बताते हैं कि क्या काम हो रहा है वो क्रिया होती है। तो बताइए इस सेंटेंस में क्या क्रिया है। बच्चे खिलौने से खेल रहे हैं। आपके ऑप्शंस हैं बच्चे, खिलौने या फिर खेल। ये जो तीन ऑप्शंस हैं इनमें से दो आपकी संज्ञा है, नाम है किसी के, और एक आपका जो यहाँ पर जिस तरीके से इस्तेमाल हुआ है क्रिया के तौर पर इस्तेमाल हुआ है। तो वो अब आपको वैसे क्रिया भी हो सकती है, लेकिन सॉरी वैसे वो संज्ञा भी हो सकती है, बट इस सेंटेंस में एज क्रिया उसको यूज़ किया गया है, एज वर्ब। तो बताइए कि कौन सा वो शब्द है।
चलिए उत्तर कर दिया होगा आपने। अगला प्रश्न है आपका, तीन वाला प्रत्यय के शब्द लिखो। ये ncert का क्वेश्चन है। जैसे आपका है खिलौने वाला, तो एक शब्द था खिलौने, जो उनको बेचता है उसको, उसके पीछे आपने वाला लगा के खिलौने वाला बना दिया, है ना। ऐसे ही बहुत, जैसे पान वाला, ये भी आपका एक शब्द होता है, तो पीछे वाला लगा के आपने एक नया शब्द बना दिया। अब आपको तीन ऐसे शब्द बताने हैं इनके अलावा, खिलौने वाले और पान वाला के अलावा, जिनके पीछे वाला लगता हो। प्रत्यय, उपसर्ग और प्रत्यय आपको आते होंगे। प्रत्यय वो शब्द होते हैं जो किसी शब्द के पीछे लग के नया शब्द बना देते हैं। एक आपका उपसर्ग होता है, उपसर्ग जो किसी के आगे लग के एक नया शब्द बना देते हैं, जैसे अर्थ, और इसके आगे अगर मैं अन लगा दूं तो ये हो जाएगा अनर्थ, है ना। रूप, और इसके आगे अगर मैं क कु लगा दूं तो ये कुरूप हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब आपके उपसर्ग होते हैं जो आगे लगते हैं। और प्रत्यय, प से प्रत्यय, प से पीछे, जो शब्द के पीछे लगते हैं वो प्रत्यय होते हैं। उपसर्ग और प्रत्यय भी आपके फिफ्थ क्लास के कोर्स में है, ग्रामर में। तो खैर चलिए, अब वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। अभी आप बताइए वाला प्रत्यय के शब्द। चलिए आंसर कर दिया होगा आपने, आगे आते हैं। अगला प्रश्न है आपका, राम, कौशल्या, ताड़का, तीनों के बारे में ही आपकी कविता में बताया गया है। ये किस कहानी के पात्र है? आपकी एक पुस्तक है जिसके कैरेक्टर्स सही हैं। आपके ऑप्शन हैं ए महाभारत, महाभारत में है तीनों, बी रामायण, रामायण में है तीनों, सी गीतांजलि, गीतांजलि में है तीनों। गीतांजलि हो सकता है आपने नाम सुना ना हो, तो गीतांजलि बड़ी फेमस बुक है उन राइटर की जिन्होंने आपका जो राष्ट्रगान है जनगण मन लिखा है, पता ही होगा, रविंद्रनाथ टैगोर। तो रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखी हुई है गीतांजलि, ये भी आपको पता होनी चाहिए। रामायण महाभारत आपने सुना ही होगा। तो राम, कौशल्या, ताड़का महाभारत के कैरेक्टर्स है, रामायण या फिर गीतांजलि। चलिए उत्तर दे दिया होगा आपने। आगे आते हैं, पाठ में आए कि नहीं पांच खिलौने के नाम लिखिए। कोई भी पांच खिलौने, पाठ में बहुत सारे खिलौने के बारे में उसने बताया है। पहले बताया कि खिलौने वाले के पास क्या-क्या खिलौने हैं, फिर मैं ये क्यों नहीं लूँगा, फिर मैं क्या लूँगा, तो बहुत सारे खिलौनों को मेंशन किया। आपको किन्हीं पांच के नाम लिखने हैं कमेंट सेक्शन में। आंसर फिफ्टीन और उसके बाद उन पांच खिलौने के नाम लिखो जो आपको पोएम में बताए गए हैं। सो, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे हमारे इस चैप्टर के। पूरा चैप्टर कवर हो गया है आपका। इनको आप ज़रूर लर्न कर ले, पोएम को ज़रूर लर्न कर ले, राइटर एंड ऑल जितनी भी पोएम्स हैं आपकी। ओके, चलिए, thank you so much for watching. Next video में हम लोग नेक्स्ट जो आपका सब्जेक्ट का कोई चैप्टर है उसकी एक क्विज करेंगे।